नमस्कार दोस्तों क्लासेट महारास्ट्रा स्टेट बोर्ड मातेमाटिक्स चाप्टर नमबर 16 सर्फिस एरिया और वोल्यूम प्रेक्टिस सेट 16.2 मेन कोशन नमबर 2 मेन कोशन नमबर में 5 कोशन इससे पहले जोड़े हुआ है उसमें हमने स्वाल कर लिये हैं अब हमें कोशन नमबर 2 स्वाल करना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक और शेर करें और बेल आकम प्रेस करें जिससे के आपको आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सके जो कोशन नमबर 2 है देखिए फाइंड दो टोटल सर्फिस एरिया आफ दे क्लोजड सिलेंड्रिकल ड्रम यहां पर हम सिलेंड्रिकल ड्रम के डाइग्राम ड्रॉ करेंगे तो यह होगा क्लोजड सिलेंड्रिकल ड्रम का हमें टोटल सर्फिस एरिया फाइंड करना है तो टोटल सर्फिस एरिया में यहां का जो कर्ड सर्फिस है कर्ड सर्फिस भी आएगा और जो उपरी चत है उसका भी एरिया आएगा और जो निच्चे का bottom है bottom में भी circle है और top में भी circle है इन दोनों का भी area आएगा तो इन सभी का area मिला के है total surface area हुगा उसका हमने formula पहले पढ़ा है हमें पता है formula तो हम पर्मुला लिखेंगे और अंसर फइंड करेंगे लेकिन यहां पे जो पाइ क्यू यूज़ दिगे है 3.14 22 x 7 वैलू लिणा है जब अगर पाइ क्यू हलु नहीं दी गई हो अगर पाइ क्यो पॉइंड में दी गई हो तो वही हमें अंसर में लिखना है तो देखें, find the total service area of closer cylindrical drum, if its diameter is 50 cm, diameter मतलब radius का 2 times, radius के double, radius से double diameter होता है, तो radius होगी diameter से अधी, radius होगी 25 cm, और जो height है, वो हमें यहाँ पर दीगे है, 45 cm, तो अब हमें सिर्फ formula लिखना है, और value substitute करके answer, find करना है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे, तो टोटल सर्फिस area of closer cylindrical drum, तो टोटल सर्फिस area of closer cylindrical drum is equal to 2 pi r in bracket r plus h, तो 2 into pi into r, तो 2 into pi की जो value है, यहाँ पर हमें दीगे है, 3.14, वो ही लिना है, into radius, radius है 25 cm, in bracket मतलब multiplied by in bracket, radius के लिए 25, प्लस height की जो value है, वो 45, तो 2 से हम 25 को multiply करेंगे पहले, तो 25 into 2, यह होगा 50 into 3.14, multiplied by, फिर इन में हम addition करेंगे 25 plus 45, तो यह होगा 50, 70, तो 70 into 50 into 3.14, अब यहाँ पर तोड़ा आसान कैसे multiplication होगा देखिए, यहाँ पर एक 0 है और यहाँ पर एक 0 है, तो यह दोनो 0 जो हैं, अगर हम cancel करते हैं, तो 100 से इसे multiply करना होगा, तो decimal point दो डिजिट आगे चला जाएगा, तो यहाँ पर 5 into 3.14 into यहाँ पर 7 रहेगा, और फिर इन तीनों नंबर्स का हमें multiplication करना है, तो multiplication में जो भी answer आएगा, वो होगा 1099, 0 cm2, इतना area total surface area होगा, जो भी cylinder हमें यहाँ पर दिया गया है उसका, तो उमीद है आपको यह question भी समझ में आ गया होगा, question number 3 देखिए, find the area of the base and radius of the cylinder, if its curved surface area is 660 square centimeter and height is 21 centimeter, तो यहाँ पर curved surface area दिया गया है और height दी गई है, तो हमें radius find करना है, तो हम यहाँ पर पहले formula लिखेंगे, curved surface area का, तो curved surface area, curved surface area of cylinder is equal to 2 into pi into r into h, तो जो curved surface area दिया गया है, वो हमें left hand side में यहाँ पर लिखना है, 660 centimeter square, is equal to 2 into pi की value 22 by 7 into radius की value हमें find करनी है, और height की value लिखना है 21 centimeter, radius की value find करनी है, तो r को ही right hand side में यहाँ पर रखना है, और जो बाकी के numbers हैं, उनको हमें left hand side में यहाँ पर लेना है, तो left hand side में लेते समय, plus minus के number जो है, वो sign change करके left side को आ जाएंगे, numerator के numbers numerator में, denominator के denominator में, लेकिन r के साथ जो भी numbers multiplications में हैं, उन में जो numbers numerator में हैं, वो denominator में आएंगे, और जो number denometers में हैं, वो number left side में numerator में आएंगे, तो यहाँ पर 7 denominator में हैं, right hand side को, तो left hand side में 7 numerator में आएगा, 2 numerator में हैं, denominator में आएगा, 22 denominator में, 21 denominator में आएगा, तो अब हम यहाँ पर r की value मिल जाएगी, तो 7 बंजा 7, 7 तरिजा 21, 2 बंजा 2, 2 3 बंजा 6, 2 3 बंजा 6, 2 0 बंजा 0, 3 बंजा 3, 3 बंजा 3, 3 0 बंजा 0, 22 बंजा 5 बंजा 110, तो denominator में सभी numbers 1 हैं, 1 इंटो 1 इंटो 1 बंजा 5 बंजा 1, होगी, तो पहले हमने यहाँ पे, circle की radius find कर ली है, तो question क्या है, देखे, find the area of the base, and radius of the cylinder, तो area तो हम directly find यहाँ पे नहीं कर सकेंगे, तो उसके लिए हमें पहले radius find करनी है, तो हमने यहाँ पे पहले radius find कर ली है, तो radius 5 cm होगी, अब हमें area base का find करना है, अब जो भी base है, cylinder का, वो base है circle, तो base का area find करना है, इसका मतलब circle का area find करना है, जिसकी radius 5 cm हो, तो हम यहाँ पे area of base, area of base is equal to, यह formula लिखेंगे, पाई into r square, पाई r square यह जो formula है, वो area of circle का है, तो पाई की जो value है, वो हमें लिखना है 22 by 7, into radius का square, radius की value है 5, 5 का square होगा, 5 into 5, 25, 25 को 22 से multiply करना है, और जो भी multiplication आएगा, उसे हमें 7 से divide करना है, तो हम यहाँ पे 25 से 22 को multiply करेंगे, 25 to the 50, 25 to the 50 plus 55, 55, तो 550, 550 को 7 से divide करना है, तो 7, 7 जा 49, 49 मैनिस करेंगे यहाँ पे, तो 6, 60, तो 7, 8 जा 56, 60 मैनिस 56, 4 remainder होगा, अब आगे digit नहीं है, तो decimal point लेकर, यहाँ पे 0, 75 जा 35, remainder 5, 0, 7, 7 जा 49, तो decimal point के आगे, 2 या 3 डिजित तक हमें answer लिखना है, centimeter square, तो 78.57 centimeter square यह जो होगा, पूंसर होगा, area of base of the cylinder, cylinder का जो base है, उसका area, तो इस वीडियो में इतना ही है, मतलब इतना ही हमें लेना है, एक question है, जो question number 4 है, वो हमें next video में solve करना है, question number 4, तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत, धन्यवाद, प्योचा प्योच प्योचा झाल